हाई अव्रिवान वेलकम चो कुकिंग विद बेनसीर कुकिंग विद बेनसीर सर्फ जाइका नहीं जस्बात भी अस्सलाम अलेकुम आज हम मुंबई स्टाइल चैने बनाने जा रहे हैं उसके लिए हम ले लेंगे तीन हरी मिर्ची और थोड़ा हरा धनिया इन दोनों चीजों का हम मिक्सर में डालकर पेस्ट बना लेंगे थोड़ा पानी भी आइड करेंगे हमने एक कप चने ले लिये हैं चनों को हमने 7-8 गंडे तक भिगाया था और बार में इसे बॉयल कर लिया है नमक डालकर हमने 2 चोटे साइज के आलू ले लिए हैं इनंहें हमने बॉयल कर लिया है इसके भी पीसिस करके हम चने के साथ मिला देंगे हमें इन आलूओं के चोटे पीसिस करके चने के साथ मिला कर त्यार रखना है हमने 2 टिबिल स्पून ये वाली इमली ले लिया है ये इमली को हमने गरम पानी में आदे घंटे के लिए भिगा कर रखा है हम इसका मसल मसल कर अच्छी तरह से इसका पल्प निकाल लेंगे हम इसे अच्छी तरह से यूं मस लेंगे और फिर इसका जो कच्रा है इसे अलग कर लेंगे हमने इमली का पल्प निकाल के अलग कर लिया है और ये जो इसमें कच्रा रह गया है ये हमें अभी नहीं चाहिए एक पैन में हमने तीन टेबल स्पून ऑईल गरम करने के लिए रख दिया है उसमें हम आट से दस कड़ी पत्ते दालेंगे हम इसमें आप एक छोटी प्यास दालेंगे बिल्कुल बारिक चॉप करके फ्लेम को हाई करके हमें प्यास को गोल्डन होने तक पका लेना है प्यास का कलर गोल्डन हो चुका है हम इसमें एक टेबल स्पून अधरक लसन का पेस्ट डाल रहे है फ्लेम को लो करके हम आधी मिनिट तक इसे भून लेंगे आधी मिनिट के बाद हम इसमें वन एन आफ टेबल स्पून बेसन आइड करेंगे चने काटा फ्लेम को लो रखके हम इसे भून लेंगे अच्छी तरह से एक मिनिट के लिए एक मिनिट तक हमने लो फ्लेम पर अच्छी तरह से बेसन को भून लिया है बहुत अच्छी बेसन की खुश्बु आ रही है हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे फ्लेम को अभी हाई नहीं करना है हम इसमें जो चने हमने बॉइल करके तयार किये हैं वो डाल देंगे फ्लेम को अभी हमने हाई कर दिया है हम इसमें कोतमेर और मिर्ची का जो पेस्ट हमने बनाए हैं वो डाल देंगे हाई फ्लेम पर दो मिनिट पकाने के बाद हम इसमें इमली का पल्प डाल देंगे जो हमने तयार करके रखा है थोड़ा नमक गरम मसाला पाउडर बिल्कुल ठोड़ा डालना है इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है हमने साथ में हम इसमें आधा कप पानी और आड़ करेंगे यह चने रस वाले होते हैं तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिला लेंगे फ्लेम को अभी हमने हाई ही रखा है जब यह अच्छी तरह से बॉइल होने लगेगा हम फ्लेम को लो कर देंगे और इससे कवर करके बस 3-4 मिनिट पकाएंगे ज्यादा नहीं पकाएंगे वरना इमली के साथ अगर हम ज्यादा पकाएंगे चने को तो वो कड़क भी हो सकते हैं इसलिए हम बस 3-4 मिनिट इससे पकाएंगे 3 मिनिट हो चुके हैं चने बिलकुल परफेक्ट तरीके से पक गए हैं ग्रेवी भी बिलकुल परफेक्ट है बस आपको ऐसी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बनानी है क्योंकि यह थोड़ी दिर के बाद और थोड़ा गाडा हो जाएगा यह परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हम फ्लेम को बन कर रहे हैं हम इसे हरा धनिया और तलीवी प्यास के साथ सर्व करेंगे तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए टिक केर बाबाए अलाहाफिज